नमस्कार दोस्तों, Betal Pachisi की श्रृंखला में आठवीं कहानी Sabse Badhkar Kaun में आप सभी का स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने जाना कि जैसे ही राजा vikram बेताल के सवाल का जवाब देते हैं, वह अपनी शर्त के अनुसार उड़कर फिर से पेड़ पर उल्टा लटक जाता है। राजा vikram लौटते हैं और फिर से बेताल को अपने साथ लेकर चल पड़ते हैं और बेताल रास्ते में राजा vikram को एक और कहानी सुनाते हैं। अंग देश के एक गांव में एक धनी ब्राह्मण रहता था। उसके तीन पुत्र थे। एक बार ब्राह्मण ने एक यज्ञ कराना चाहा। उसके लिए उसे एक कछुए की ज़रूरत हुई। उसने तीनों भाइयों को कछुआ लाने को कहा। वे तीनों समुद्र पर पहुंचे। वहां उन्हें एक कछुआ मिल गया। बड़े भाई ने कहा, मैं भोजचंग हूँ, इसलिए कछुए को नहीं छूऊंगा। बीच वाला भाई बोला, मैं नारी चंग हूँ, मैं भी नहीं ले जाऊंगा। सबसे छोटा भाई बोला, मैं श्याचंग हूँ, सो मैं भी नहीं लेकर जाऊंगा। वे तीनों इस बहस में पड़ गए कि उनमें कौन बढ़कर है। जब वे आपस में इसका फैसला न कर सके तो राजा के पास पहुंचे। राजा ने कहा, आप लोग रुके, मैं तीनों की अलग-अलग जांच करूंगा। इसके बाद राजा ने बढ़िया भोजन तैयार कराया और तीनों खाने बैठ गए। सबसे बड़े ने कहा, मैं खाना नहीं खाऊंगा, इसमें मुर्दे की गंध आती है। वह उठकर चला गया। राजा ने पता लगाया तो मालूम हुआ कि वह भोजन शमशान के पास के खेत का बना हुआ था। राजा ने कहा, तुम सचमुच भोजचंग हो, तुम्हें भोजन की पहचान है। रात के समय राजा ने एक सुंदर स्त्री को मझले भाई के पास भेजा। ज्यों ही वह वहां पहुंची कि मझले भाई ने कहा, इसे हटाओ यहाँ से, इसके शरीर से बकरी का दूध की गंध आती है। राजा ने यह सुनकर पता लगाया तो मालूम हुआ कि वह स्त्री बचपन में बकरी के दूध पर पली थी। राजा बड़ा खुश हुआ और बोला, तुम सचमुच नारीचंग हो। इसके बाद उसने तीसरे भाई को सोने के लिए सात गद्दों का पलंग दिया। जैसे ही वह उस पर लेटा कि एकदम चीख कर उठ बैठा। लोगों ने देखा उसकी पीठ पर एक लाल रेखा खिंची थी। राजा को खबर मिली तो उसने बिछोने को दिखवाया। सात गद्दों के नीचे उसमें एक बाल निकला, उसी से उसकी पीठ पर लाल लकीर हो गई थी। राजा को बड़ा अचरज हुआ। उसने तीनों को एक एक लाख अशर्फियाँ दी। अब वे तीनों कछुए को ले जाना भूल गए वो और वहीं पर आनंद से रहने लगे। इतना कहकर बेताल बोला, हे राजा, तुम बताओ उन तीनों में से बढ़कर कौन था?
राजा ने कहा, मेरे विचार से सबसे बढ़कर शयाचंग था, क्योंकि उसकी पीठ पर बाल का निशान दिखाई दिया और ढूंढने पर बिस्तर में बाल भी पाया गया। बाकी दो के बारे में तो यह कहा जा सकता है कि उन्होंने किसी से पूछकर जान लिया होगा। जैसे ही राजा vikram बेताल के प्रश्न का उत्तर देते हैं, बेताल उड़कर फिर से एक पेड़ पर उल्टे जाकर लटक जाते हैं। तो ये थी विक्रम और बेताल की आठवीं कहानी। धन्यवाद।